Hello everyone, this is Neeta and welcome to my channel cook with Dil Se. आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूंगी दही और पापड़ की सब्जी, जो कि राजस्थान की एक बहुत ही फेमस सब्जी है। बट मैं जिस तरीके से बनाती हूँ वो रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की रेसिपी दही और पापड़ की।
papad ki sabzi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी में 1 कप दही। इसको हल्का सा फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे, स्मूथ कर लेंगे और इसके बाद इसमें सारे मसाले मिलाएंगे। तो यहाँ मसालों में मैंने ऐड किया आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1.5 चम्मच के करीब ऐड कर देंगे धनिया पाउडर। उसके बाद ऐड कर देंगे तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर। तो आप अपने स्वाद के अनुसार यहाँ पे ऐड कर सकते हैं मिर्ची पाउडर। इसके बाद इसमें ऐड किया मैंने 1 बड़ी चम्मच से लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर। इसके बाद ऐड किया मैंने आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन मसालों को दही के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरह से चम्मच की सहायता से मैंने मिक्स कर लिया बहुत अच्छे से। अब इसको क्या करेंगे, साइड में रखेंगे और नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो इसको मैंने साइड में रख दिया और अब क्या करेंगे, एक तवा गरम करेंगे हाई फ्लेम पे और उसके बाद फ्लेम को थोड़ा सा कम कर देंगे, हाई से थोड़ा कम। और ये पापड़ है जो मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है, तो पापड़ को एक एक करके सूखा इसको सेक लेना है। तो कपड़ों से ऐसे इस तरह दबाते हुए और हल्का सा सेक लेंगे, मतलब इतना सेकना है पक जाए, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। इसको आप डायरेक्टली गैस के ऊपर भी सेक सकते हैं या फिर माइक्रोवेव में भी 40 से 50 सेकंड रखेंगे तो ये बहुत अच्छे से पक जाता है, पापड़ बन जाता है। तो इस तरीके से मैंने तवे पे किया, गैस पे डायरेक्टली चूँकि थोड़ा सा काला पड़ जाता है तो इसलिए मैंने तवा पे इजी रहता है और बहुत अच्छे से हो जाता है, इवनली सिक जाता है ये। तो मैंने 2 पापड़ कर लिया। इसी तरीके से मैंने 4 पापड़ लिए हैं, चारों पापड़ को सेक लेंगे। आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पे पापड़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 4 पापड़ लिए हैं बड़े साइज के। अब चारों को मैंने सेक लिया है और इसके टुकड़े कर लेंगे, इसको तोड़ लेंगे, बड़े टुकड़े करेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। आप देख सकते हैं जितना बड़ा मैं कर रही हूँ इतना बड़ा तोड़ के मैंने सारे पापड़ को तोड़ लिया यहाँ पे। अब इसको भी साइड में रख देंगे। अब नेक्स्ट कुकिंग प्रोसेस में क्या करेंगे, एक कढ़ाई गरम करेंगे हाई फ्लेम पे। इसके बाद इसमें 2 या 3 बड़ी चम्मच से सरसों का तेल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल यूज किया है, बट आप कोई सा भी तेल यूज कर सकते हैं जो आप प्रेफर करते हो, बट ये सरसों के तेल में बहुत अच्छी बनती है।
तो यहाँ पे गरम जैसे ही तेल हुआ तो उसमें मैंने कुछ पिंचेज हींग के ऐड किए। इसके बाद तड़के के लिए मैंने आधा चम्मच जीरा, 1 चम्मच ब्लैक मस्टर्ड, काला सरसों यानी कि राई जिसको बोलते हैं, और 1 तेज़पत्ता तोड़ के डाला है तेज़पत्ता को, और 2 लाल सूखी मिर्च को ऐड किया तड़के के लिए, और हल्का सा इसको सौटे कर लिया, भून लेंगे तड़के को। और फिर इसमें एक बड़ी साइज का प्याज ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ, और इस प्याज को तब तक भून लेंगे कि जब तक कि इसका कलर नहीं चेंज हो और ये पककर सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको भून लेंगे प्याज को। तो कुछ मिनट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ प्याज भून गया मेरा। अब इसमें क्या एक बड़ी चम्मच से अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको भी करीब 30-40 सेकंड के लिए इस तरह से लगातार चलाते हुए भून लेना है हमको, ताकि इसका रॉनेस निकल जाए। तो ये हमारा अदरक लहसुन भी भून गया। अब फ्लेम को एकदम से कम कर देंगे, एकदम जितना लो हो सके कर देंगे। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे ये दही, जो मसाले हमने फेंट के रखे हैं, दही और मसाला, इसको ऐड करेंगे। तो इसको लो फ्लेम पे पका लेंगे दही और मसाले को। तो अगर लो फ्लेम रखें, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो हाई रहेगा तो दही फटने का चांस है। तो लो फ्लेम पे बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और तब तक इसको चलाते रहना है जब तक कि ये दही से पानी नहीं निकलने लगे। तो आप देख सकते हैं 2-3 मिनट के बाद बहुत अच्छे से दही वाला पानी आ गया है बाहर। तो इस लेवल तक हमको पका लेना है दही मसाले को। और फिर इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें और इस बात का ध्यान रखें कि पापड़ में भी नमक होता है, तो नमक थोड़ा ही डालें। और नमक को भी फिर इन सब के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको तब तक पकाएंगे अब नमक डालने के बाद जब तक कि ये कढ़ाई से तेल नहीं छूटने लगे। तो जब तेल एकदम पानी ड्राई हो जाएगा दही का और तेल निकलने लगेगा मसालों से अलग होने लगेगा, तब तक उसको पका लेना है। और जब वो पक जाए तो इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने 1.5 कप के करीब पानी ऐड किया, बट आपको ग्रेवी पतला चाहिए तो और पानी ऐड कर सकते हैं, और गाढ़ा चाहिए तो 1.5 कप इनफ है, 1.5 कप सफिशिएंट होता है गाढ़ा ग्रेवी के लिए। तो जब इसमें पानी डालने के बाद हाई फ्लेम करेंगे और इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। तो जैसे ही उबाल आया, आप देख सकते हैं मैंने ये पापड़ जो तोड़ के रखे थे इसको ऐड कर दिए। इसको अच्छे से चला लेंगे और इसको ग्रेवी में डुबो देंगे इस तरह से छलनी से। और इसके बाद इसको ढक देंगे, हाई फ्लेम ही रखेंगे। ढक कर इसको करीब 1.5 से 2 मिनट के लिए पका लेना है। और ये हमारा पापड़ का सब्जी बनके रेडी है। बहुत ही यम्मी, बहुत ही झटपट बनने वाली। जब भी आपके घर में कभी होता है ग्रीन सब्जी नहीं है, हरी सब्जी नहीं है, तो फिर ये बहुत अच्छा ऑप्शन है बनाने का सब्जी। पापड़ की सब्जी बहुत टेस्टी लगती है। इसको आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये रही मेरी आज की रेसिपी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। And thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.